नमस्कार स्टूडेंट्स, हेलो, कैसे हो आप सब लोग? बड़े दिनों के बाद मुलाकात हो रही है। आप सबको अपने टीचर्स की याद आती होंगी और आप अपने टीचर्स की सुनाई हुई कहानियाँ भी मिस कर रहे होंगे। इसलिए मुझे लगा चलो आज आपको एक सुंदर सी कहानी सुना दूँ। देखिए, आपको एक सुंदर से पिक्चर दिख रहा है। एक बड़े से पिक्चर में हम लोग चार फोटो देख रहे हैं। चारों फोटो में आप देख सकते हो कौन कौन है। देखिए, एक बड़ा सा पेड़ है, पेड़ के ऊपर बहुत सारे बंदर हैं। बच्चों, आपको पता है ना बंदर कैसे होते हैं? बहुत ही शरारती और बहुत ही नकलखोर होते हैं, इसलिए बंदर को नकलची बंदर कहते हैं। आप देख रहे हैं पहले पिक्चर में देखिए, एक इंसान बैठा हुआ है और उसके पास एक कुछ है, एक पोटले जैसा है जिनमें उन्होंने कुछ रखा हुआ है और खुद ने भी कुछ सिर के ऊपर पहन रखा है। वो क्या है? टोपी है। तो इससे जाहिर होता है कि टोपी वाला टोपी बेचने के लिए कहीं गया था और आके अब एक बड़े से पेड़ के नीचे बैठा हुआ है। लेकिन उनको नहीं पता कि पेड़ के ऊपर क्या है। पेड़ के ऊपर तो आप लोग के जैसे बंदर बैठे हैं जो बहुत शरारती है। देखिए, सुंदर सी कहानी सुनिए उनके बारे में। एक था टोपी बेचने वाला। वो एक शहर से दूसरे शहर, एक गांव से दूसरे गांव बहुत सारी रंग बिरंगी सुंदर सुंदर टोपी बेचने के लिए जाता था। एक दिन वो वापस दूसरे गांव के लिए निकला तो रास्ते में चलते चलते बहुत थक गया। अब इतना थक गया कि वो एक तलाश में था कि कोई अच्छा सा बड़ा सा पेड़ दिख जाए और उसकी छांव में मैं बैठ के थोड़ी देर आराम कर लूँ। जैसे ही आराम करने बैठा तो फिर उसको नींद लग गई। वो जैसे ही सो गया वैसे ही बंदरों ने देखा कि उसके बाजू में जो कुछ पड़ा है उसके अंदर कुछ है। जैसे ही बंदर वो सो गया वैसे सारे बंदर नीचे आ गए और नीचे आकर देखा कि बंदर के बंदरों ने कि जो एक गठरी रखी हुई थी उनके पास वो खोल के उनमें से सारी टोपियां उनको मिल गई। अब क्या था, एक के बाद एक एक के बाद एक सारे बंदर नीचे उतरे। देखिए, दूसरे चित्र में आपको सुंदर सा दिख रहा है कि बंदर गठरी खोल रहा है और उसमें से देख रहा है। और एक गठरी खोलने के बाद जो उसने देखा और सारे बंदर नीचे उतर के गठरी में से टोपी निकाल निकाल के, निकाल निकाल के ले गए। बंदर तो बहुत खुश हो गए क्योंकि उनमें रंग बिरंगी टोपियाँ थी। ऐसे रंग रंग देख के बंदरों को बड़ा मज़ा आया। और उसने क्या किया, उन्होंने देखा कि जो टोपी बेचने वाला था ना, उसके सिर पे भी टोपी थी। तो सबने अपनी अपनी टोपी पहन ली और पेड़ के ऊपर चढ़ गए। थोड़ी देर बाद जब टोपी बेचने वाला की नींद खुली तो उसने क्या देखा, अरे मेरी गठरिया में तो कुछ नहीं है, मेरी गठरी तो खाली है, कहाँ गई मेरी सारी टोपी? और देखता है इधर उधर, पर उनको कहीं कुछ नहीं नजर नहीं आ रहा है। फिर कहीं ऊपर से कुछ कुछ आवाज़ें आई तो उसने जल्दी से ऊपर देखा। जैसे ही ऊपर नजर करी तो सारे बंदर उसकी रंग बिरंगी टोपियां पहन के बैठे हुए थे। हाँ, अब क्या था, तुरंत ही उसको पता चल गया कि सारे बंदर जो है वो मेरी टोपी मेरी गठरी में से निकाल के ले गए और मैंने जो टोपी पहनी है वो देख के उनको समझ में आ गया कि ये चीज़ सिर पे पहनने वाली है, इसलिए सारे बंदरों ने पहन के रखी है। अब तो बेचारा क्या करे, वो सोचने लगा कि मुझे तो कुछ सोचना पड़ेगा इन बंदरों के बारे में, यह तो सब मेरी ले गए टोपी, अब मैं क्या बेचूंगा, अब बंदरों से मुझे टोपी तो निकलवानी ही पड़ेगी। फिर उनके दिमाग में एक बहुत ही मस्त आइडिया आया। उसने उसने सोचा कि हाँ, बंदर तो नकलची होते हैं, नकलची यानी नकल करने वाले, जैसा हम कुछ करते हैं एक्शन वैसे ही बंदर करते हैं। आप लोगों ने भी कहीं देखा होगा कि बंदर जो होते हैं वो जो हम एक्शन करते हैं वो करके दिखाते हैं। तो उनके दिमाग में तुरंत तुरंत ही आइडिया आ गया कि अब मुझे क्या करना चाहिए। अब टोपी वाले ने जो अपनी टोपी पहने हुई थी वो सिर में से उतार के नीचे फेंक दी। अब ऊपर से क्या था, वो सारे बंदर शरारती देख रहे थे कि टोपी वाला क्या कर रहा है। तो उन्होंने क्या कहा करा बंदरों ने, जैसे ही टोपी वाले ने टोपी नीचे रखी अपने सिर पे उतार, सिर से उतार से उतार के, सीधे बंदरों ने भी अपने सिर से टोपियां उतार उतार के नीचे फेंक दी। अब टोपी वाला तो यही चाहता था कि उनकी सारी टोपी बंदर वापस दे दे। अब जैसे ही उन्होंने टोपी नीचे डाली सीधे से टोपी वाले ने भाग भाग के भाग भाग के इधर उधर से सब जगह गिरी हुई टोपी अपनी उठा ली और उठा के फिर से अपनी गठरी में रख दी और भाई वो तो चल पड़ा। अब देखिए, इस कहानी से हमें कुछ सीखना चाहिए ना। हम क्या सीख सकते हैं? क्या किया टोपी बेचने वाले ने? अपनी अकल से काम लिया, अपनी सूझबूझ से काम लिया। वो अपनी गठरी खाली देख के घबरा नहीं गया कि अब मैं क्या करूँगा, ये बंदरों ने पहन लिए। पर उसने क्या अपने दिमाग पे जोर दे के सोचा कि मैं क्या करूँगा जिससे मुझे मेरी चीज़ वापस मिल जाएगी। तो बच्चों, हमें भी कोई भी ऐसी, ऐसा समय आए कि हमें सोचना पड़ जाए कि क्या करना है, तब हमें अपनी अक्ल से काम लेना चाहिए, यानी सूझबूझ से सब काम आसान हो जाते हैं। ये कहानी अंत में हमें यही सिखा जाती है। अब सब लोग को ये जो चित्र दिया है और मैंने जो आपको कहानी सुनाई है, वो कहानी की एक कॉपी मिल जाएगी लिखी हुई, और आप सबको मम्मी पापा से फिर से कहानी सुननी है और फिर आपको जोर जोर से ये कहानी सबको सुनानी है। अब आप क्या करोगे? दादा दादी हमको कहानी सुनाते ना, आज आप क्या करोगे? मेरी कहानी सुनने के बाद आप दादा दादी को ये वाली कहानी जोर जोर से सुनाओगे। ओके बच्चों, बाय बाय।